नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं esmolax LSR capsule के बारे में। दोस्तों, ये एक एंटासिड कैप्सूल है। इस कैप्सूल के उपयोग पेट में होने वाला गैस और acidity से होने वाले समस्या को ठीक करने के लिए यूज़ किए जाते हैं। आइए अधिक विस्तार से जानते हैं कौन इसे मैन्युफैक्चरिंग करता है, कौन सा इंग्रेडिएंट्स इस esmolax LSR capsule में उपयोग किए गए हैं। यदि आप इस esmolax LSR capsules को उपयोग करते हैं क्या आपको बेनिफिट्स देखने को मिल सकते हैं, क्या इस कैप्सूल के साइड इफेक्ट्स है, संपूर्ण जानकारी इस वीडियो के अंदर आपको देने वाले हैं। दोस्तों, मेरा नाम है स्वराज और आप लोग देख रहे हैं medicine with Swaraj YouTube channel. आज की इस वीडियो में esmolax LSR capsule के संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। अगर इस esmolax LSR capsule में उपयोग किए गए इंग्रेडिएंट्स के बारे में बात करें तो फ्रेंड्स, इस esmolax LSR capsule में दो दवाइयों का कंपोजिशन प्रयोग किए गए हैं। पहला इसोमोप्राजोल एंड दूसरा लेवोसल्पिराइड। इसोमोप्राजोल जहां 40 mg and लेवोसल्पिराइड 75 mg प्रयोग किए गए हैं। दोस्तों, इस esmolax LSR capsule को Masters Health Innovation Private Limited company द्वारा मैन्युफैक्चरिंग किए जाते हैं। अगर इसके मार्केट प्राइस के बारे में बात करें तो फ्रेंड्स, 10 कैप्सूल्स का एक स्ट्रिप आता है जिसके एमआरपी 220 रुपीस है। और दोस्तों, इसका जो एमआरपी है वो समय के साथ कम ज़्यादा होते रहते हैं। अभी बात कर लेते हैं इसके यूजेस के बारे में, कौन कौन सा कंडीशन में आप इस esmolax LSR capsule को उपयोग कर पाएंगे। जैसे कि दोस्तों, ये एक एंटासिड कैप्सूल है। इस कैप्सूल्स के प्रयोग पेट में होने वाला गैस और acidity से होने वाले समस्या को ठीक करने के लिए यूज किए जाते हैं। जैसे गैस के कारण पेट में दर्द या फिर सीने में जलन होना, खट्टी डकारें आना, इनडाइजेशन, पेट भरा भरा सा लगना, आहार नाल में जलन होना, जी मचलाना, उल्टी होना, गैस के कारण पेट में किसी भी समस्याओं में आप इस esmolax LSR capsule को उपयोग कर पाएंगे। अगर इसके डोसेज के बारे में बात करें तो फ्रेंड्स, एक एडल्ट व्यक्ति पर डे एक कैप्सूल्स ले सकते हैं। और दोस्तों, इस कैप्सूल को आपको खाली पेट लेना है। अभी जान लेते हैं साइड इफेक्ट के बारे में, क्या क्या इसके साइड इफेक्ट हो सकते हैं। जैसे घबराहट सा होना, ड्राई माउथ, मुंह सूखा सूखा लगना, एलर्जिक समस्या, दस्त। यदि इनमें से किसी भी प्रकार साइड इफेक्ट आपको इस esmolax LSR capsules को लेने के बाद देखने को मिलती है, इस कैप्सूल को आप लेना तुरंत बंद कर दे और आपके नज़दीक किसी डॉक्टर से परामर्श करें। अभी जान लेते हैं प्रिकॉशन के बारे में, कौन कौन सा बातों को ध्यान में रखते हुए आपको इस esmolax LSR capsule को उपयोग करना है। दोस्तों, लेने से पहले इसका एक्सपायरी चेक कर ले, ओवरडोज इसे उपयोग ना करे। ये एक शेड्यूल एच प्रिस्क्रिप्शन ड्रग है। इस कैप्सूल को लेने से पहले आप अपने डॉक्टर से एक बार कंसल्ट जरूर करें। प्रेगनेंसी लेडी और ब्रेस्ट फीडिंग मदर को भी इस esmolax LSR capsule को उपयोग नहीं करना है। दोस्तों 10 साल से कम उम्र के बच्चों से इसे दूर रखें, किसी ड्राई प्लेस में स्टोर करें। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको esmolax LSR capsule के बारे में संपूर्ण जानकारी मिल गई होगी। आपके साथ मिलते हैं नेक्स्ट में और एक न्यू मेडिसिन से रिलेटेड वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.